Hello friends, welcome to all of you. Jeevan education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है और हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं CHO new vacancy के बारे में। CHO recruitment 2021 के रिगार्डेड हम बात करने वाले हैं, जिसके अंदर पोस्ट रहने वाली है, काफ़ी ज़बरदस्त पोस्ट है। 2700 प्लस पोस्ट इसके अंदर रहने वाली है। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के रिगार्डेड हम बात कर रहे हैं, यानी CHO अपडेट्स को लेकर हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। और काफ़ी अच्छी ये वैकेंसी है, ऑल इंडिया कैंडिडेट इस वैकेंसी के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। अब क्या इसके अंदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, फीस क्या है और किस तरीके से आपकी सैलरी रहने वाली है सिलेक्शन के बाद, तो पूरी डिटेल्स इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, कंप्लीट देखें और वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी कैंडिडेट तक ये पहुंच सके और सभी इसके अंदर अप्लाई कर सके, क्योंकि काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और बहुत ही शानदार वैकेंसी रहने वाली है और ज़्यादा इसके अंदर कंपटीशन भी नहीं रहेगा। बताऊँगा पूरी डिटेल्स इस वीडियो के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके से अपडेट्स आपको मिलती रहे। चलिए बढ़ता हूँ और इस वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं इस वैकेंसी के रिगार्डेड। तो हम CHO vacancy के बारे में जानने वाले हैं, हाँ, CHO recruitment 2021 के रिगार्डेड जानने वाले हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी ज़बरदस्त पोस्ट इसके अंदर रहने वाली हैं और इसके अंदर पूरी डिटेल्स मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन chattisgarh से यह वैकेंसी है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन chattisgarh से यह वैकेंसी है, यानी नेशनल हेल्थ मिशन के रिगार्डेड वैकेंसी है और कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी है। पूरा आप देख सकते हैं, तीन तारीख को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ था और इसके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं पाँच तारीख से, यानी आज से इसके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। यानी आज से लेकर इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे पच्चीस तारीख तक, यानी पच्चीस नवंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे शाम पाँच बजे तक। देखिए पूरा नोटिफिकेशन आपके सामने है, इजीली आप देख पा रहे होंगे, देख सकते हैं डेट तीन तारीख को नोटिफिकेशन जारी हुआ था और आज से फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। तो इसमें पूरा देखिए विज्ञापन सूचना यहाँ पर लिखा हुआ है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन chattisgarh के अंतर्गत प्रदेश के हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के सुचारू संचालन हेतु सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए योग्यताधारी इच्छुक अभ्यर्थियों से दिनांक पाँच ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से, यानी पाँच नवंबर, यानी आज से पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, पच्चीस नवंबर तक शाम पाँच बजे तक विभागीय वेबसाइट वेबसाइट आपके सामने दे रखी है और लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहां से आप डायरेक्टली वेबसाइट पर जाकर अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और जो भी जानकारी है वहां से आप ले सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot C G health dot N I C dot in में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं, वहां से आप उसको फिलअप कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, विज्ञापन संबंधित जो सारी जानकारी है वो आगे मैं नेक्स्ट पीडीएफ के अंदर आपको दिखाऊँगा और बिल्कुल प्रूफ के साथ दिखाऊँगा। आपको Official website पर लेकर जाऊँगा और वहाँ पर भी आपको इसको लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊँगा। तो कोई फेक आप इसको नहीं समझे, काफ़ी ज़बरदस्त vacancy रहने वाली है। सत्ताईस सौ प्लस पोस्ट इसके अंदर रहने वाले, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की ये पोस्ट रहने वाली है। ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं और ज़्यादा कंपटीशन नहीं रहने वाला है। और जिसके पास छत्तीसगढ़ से यानी कि जो रजिस्ट्रेशन होता है वो नहीं है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। यानी सभी कैंडिडेट्स इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन अप्लाई करेंगे मैं पूरी डिटेल्स आपको बताने वाला हूँ, लास्ट तक बने रहे। तो बढ़ते हैं और इसके रिगार्डेड जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, फीस है, वो सारा अपन नेक्स्ट पीडीएफ के अंदर देखते हैं, फिर उसके बाद Official website पर चलेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे। I think यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आया होगा कि छत्तीसगढ़ की vacancy है, नेशनल हेल्थ मिशन के रिगार्डेड vacancy है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की vacancy है और 2700 प्लस पोस्ट इसके अंदर रहने वाली है। देखिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट आगे देख सकते हैं, तीन तारीख को नोटिफिकेशन जारी हुआ था और आज से इसके फॉर्म स्टार्ट हैं पाँच नवंबर से, यानी आज दिवाली का अवसर है और दिवाली के अवसर के दिन ही इसका फॉर्म स्टार्ट हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन छत्तीसगढ़ के अंतर्गत प्रदेश के हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर को सुचारू रूप से संचालन हेतु भारत सरकार स्वास्थ्य एवं परि-, परिवार कल्याण मंत्रालय निर्माण भवन नई दिल्ली द्वारा जारी अर्धशासकीय क्रमांक यहाँ पर दिया हुआ है। पार्ट 25 नवंबर में 2019 में दिए गए निर्देश अनुसार स्वास्थ्य, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के रिक्त पदों पर भर्ती हेतु BSc nursing, post BSc nursing, certificate in community health integrated course रखने वाले इच्छुक अभ्यर्थियों से आवेदन पत्र विभागीय वेबसाइट पर पाँच ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस पाँच बजे तक आमंत्रित किए जाते हैं। यानी यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। तो कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है जिसके पास बीएससी नर्सिंग हो, पोस्ट बीएससी नर्सिंग हो और साथ ही उसके साथ ही आपको जो इंटीग्रेटेड कोर्स होता है bpcchn का, यानी जो सीसीएस कोर्स होता है वो होना चाहिए, वही कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, आगे पूरी जानकारी मिलेगी कि किस तरीके से अप्लाई करेंगे, क्या कहाँ कहाँ पर अप्लाई करना है। ठीक है, तो इसके अंदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डायरेक्टली आपको समझ में आ गया होगा। बीएससी नर्सिंग हो सकता है, पोस्ट बीएससी नर्सिंग हो सकता है, साथ में इंटीग्रेटेड जो कोर्स होता है वो होना चाहिए। पाँच तारीख यानी आज से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और 25 नवंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। आगे देख सकते हैं एरिया वाइज यहाँ पर इसके पोस्ट दी हुई है, कैटेगरी वाइज सभी तरीके से यहाँ पर इसके पोस्ट दी हुई है। पीडीएफ आपने आपको मैंने telegram चैनल पर पोस्ट कर दिया है, तो telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप पोस्ट देख सकते हैं, 2700 प्लस पोस्ट इसके अंदर रहने वाली है, 2700 पोस्ट इसके अंदर है, अंदर रहने वाली है, जहाँ पर एरिया वाइज यहाँ पर दिखाया हुआ है। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं रायपुर 500 पोस्ट है और बिलासपुर के अंदर 700 पोस्ट है, दुर्ग के अंदर 480 पोस्ट है, बस्तर के अंदर 500 पोस्ट है और सरगुजा के अंदर 520 पोस्ट है। इस तरीके से 2700 पोस्ट यहाँ पर हो जाती है। यानी टोटल यहाँ पर देखिए अनारक्षित वर्ग के लिए पोस्ट है नौ सौ पैंसठ और अनुसूचित जनजाति के लिए आठ सौ सड़सठ। इस तरीके से सारी पोस्ट अलग अलग डिवाइडेड की हुई है, आप देख सकते हैं पीडीएफ डाउनलोड करके और उसमें अच्छे तरीके से पूरी जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो 2700 पोस्ट इसके अंदर रहने वाली है, अलग अलग एरिया के अकॉर्डिंग मैंने आपको इसके अंदर बता दिया है। आगे देख सकते हैं, आगे देख सकते हैं इसके अंदर एक इम्पोर्टेंट जानकारी ये आपको याद रखनी है कि इसके अंदर जो कंपटीशन है, यानी इसके अंदर कोई स्पेशली कोई एग्जाम नहीं होगा। इसके अंदर जो भी कैंडिडेट है, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, उनके बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बीएससी नर्सिंग जिसमें भी उनके मार्क्स आए हैं उसके अकॉर्डिंग और जो कम्युनिटी हेल्थ सर्टिफिकेट जो उनके पास है इंटीग्रेटेड कोर्स का, उनका परसेंटेज का टोटल मिलाकर एक तरीके से परसेंटेज बेस बनाया जाएगा, परसेंटेज निकाला जाएगा और उसकी मेरिट बनाई जाएगी, उसके अंदर ही आपको सेलेक्ट किया जाएगा। यानी इसके अंदर स्पेशली कहें तो कोई एग्जाम नहीं होने वाला है, ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि केवल छत्तीसगढ़ यानी उधर की यूनिवर्सिटी वाले ही करेंगे, ऐसा नहीं है जैसे कि अदर स्टेट में मांगते हैं, जैसे कि कल ही मैंने आपको अपडेट किया था, आ, कल ही मैंने वेस्ट बंगाल का कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का नोटिफिकेशन अपडेट किया था, उसके अंदर वहीं के सर्टिफिकेट मांगे थे। तो ऐसा इसमें कोई भी नहीं है, ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसके पास क्या होना चाहिए, बीएससी नर्सिंग यानी नर्सिंग के साथ जो इंटीग्रेटेड कोर्स है उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और उसी के अकॉर्डिंग उनकी मेरिट के अकॉर्डिंग उनको क्या किया जाएगा, सेलेक्ट किया जाएगा। इसमें ऐसा कोई कंपटीशन नहीं होने वाला है, कोई एग्जाम नहीं होने वाला है। तो इसके अंदर देखिए काफ़ी कम लोगों के पास वो कोर्स का सर्टिफिकेट होता है, इसलिए कंपटीशन भी ज़्यादा इसके अंदर नहीं रहने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे जानकारी लेते हैं कि ये जब सिलेक्शन हो जाएगा, वैकेंसी में आप फॉर्म अप्लाई कर देंगे, सिलेक्शन हो जाएगा, तो उनको सैलरी कितनी दी जाएगी। तो सैलरी यहाँ पर दिया हुआ है सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी संविदा के रूप में है। देखिए कॉन्ट्रैक्ट बेस है और आप सबको पता है ऑल इंडिया में कहीं की भी वैकेंसी हो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की संविदा की वैकेंसी होती है, यानी कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वैकेंसी होती है। लेकिन परेशान होने की जरूरत नहीं है फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी आपको परमानेंट भी कर दिया जाएगा, लेकिन परेशान नहीं होना है आपको, पॉजिटिव बने रहना है, बहुत ही जल्दी आपको परमानेंट भी कर दिया जाएगा, क्योंकि health and wellness centre centre को सुचारू रूप से इसी, इसी तरीके से चलाना है, इसलिए उनको क्या किया जाएगा, परमानेंट किया जाएगा। ठीक है, डोंट वरी, परेशान मत हो, जो भी अपडेट्स होगा आपको बता दिया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी पेमेंट रहने वाली है, सैलरी रहने वाली है। तो इसकी सैलरी पर मंथ के अकॉर्डिंग सैलरी रहने वाली है सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये। ठीक है, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये फिक्स सैलरी आपकी रहेगी। उसके अलावा जो पंद्रह हज़ार आपका परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव रहता है वो रहेगा। ठीक है, सोलह हज़ार पाँच सौ और पंद्रह हज़ार आपका इंसेंटिव रहेगा, यानी कि अप्रोक्सीमेटली यहाँ पर हो गया आपका इकतीस हज़ार के समथिंग। ठीक है, इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये कुछ बनता है, लेकिन उसमें से आप परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग देखें तो अट्ठाईस उनतीस तीस, यानी कि एक दो हज़ार का इसके अंदर डिफरेंस रह सकता है, यानी अट्ठाईस उनतीस तीस तक आपकी सैलरी बनेगी पर मंथ के अकॉर्डिंग। ठीक है, आई थिंक समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इसके अंदर साफ लिखा हुआ है आपके पास कम्युनिटी हेल्थ सर्टिफिकेट जो होना चाहिए, इंटीग्रेटेड कोर्स का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपने पास कर लिया है और आपके पास नहीं है तो फॉर्मेट नीचे दिया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप बनवा सकते हैं और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आगे अंदर यहाँ पर एक पॉइंट ये लिखा हुआ है कि जैसा कि मैं कह रहा हूँ कि ऑल इंडिया कैंडिडेट्स के अंदर अप्लाई कर सकते हैं, तो अप्लाई तो कर सकते हैं, अभी तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको जैसे सिलेक्शन हो जाता है और आपको भी टाइमिंग दिया जाएगा फोर्टी फाइव डेज, यानी पैंतालीस दिन आपको दिए जाएंगे अपने रजिस्ट्रेशन को कन्वर्ट कराने में। अपने रजिस्ट्रेशन को जैसे कोई बाहर कोई अदर स्टेट से है तो फिर वो क्या करेगा, अपने सर्टिफिकेट को क्या करा सकता है, कन्वर्ट करवा सकता है, चेंज करवा सकता है रजिस्ट्रेशन को। जो अपना रजिस्ट्रेशन होता है नर्सिंग के रिगार्डेड काउंसिल का जो रजिस्ट्रेशन होता है उसको आप चेंज करा सकते हैं। पैंतालीस दिन आपको दिए जाएंगे, लिखा हुआ है। नेक्स्ट जो पॉइंट लिखा हुआ है टू पॉइंट टू वाला पॉइंट लिखा हुआ है, इसके अंदर देख सकते हैं अभ्यर्थियों का छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीकरण होना जरूरी है। ठीक है, यानी कैंडिडेट तो वो अप्लाई कर सकता है, जिसके पास नहीं है वो भी अप्लाई कर सकता है। नीचे आगे लिखा हुआ है अभ्यर्थी का छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीकरण होना अनिवार्य है, लेकिन छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीकरण नहीं होने की स्थिति में चयन के पश्चात 45 दिन यानी 45 प्लस दिवस आपको समय प्रदान किया जाएगा कन्वर्ट कराने के लिए। यानी ऑल इंडिया कैंडिडेट्स के अंदर अप्लाई कर सकते हैं, अभी तो जो भी रजिस्ट्रेशन उनके पास है उसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको 45 यानी 45 दिन दिए जाएंगे कन्वर्ट कराने के लिए। तो don't worry friends, परेशान नहीं होना है, आपको फॉर्म फिलअप करना है। अगर आप एलिजिबल है, आपके पास कम्युनिटी हेल्थ सर्टिफिकेट है, सीसीएस कोर्स का सर्टिफिकेट है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं और काफ़ी ज़बरदस्त मान के चलो आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा कंपटीशन इसके अंदर रहने वाला नहीं है। I think clearly समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं, इसके अंदर जो एज लिमिट है वो 21 से लेकर ये मान के चले एज लिमिट है वो 35 वर्ष तक रहने वाली है। और इसके अंदर पाँच साल की जो हर हर vacancy के अंदर जो छूट मिलती है, रिलैक्सेशन मिलता है, वो मिल जाएगा। यानी कि पैंतीस से चालीस तक ये मान के चलो, चालीस, चालीस तक एज मान के चलो, जैसे कि हर कंपटीशन के अंदर रहता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके अंदर क्या रहना है, इसके अंदर आगे क्या रहना है, नियम और शर्तें यहाँ पर लिखी हुई है। यानी मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको बता दिया किस तरीके से आपको फॉर्म अप्लाई करना है। तो फॉर्म अप्लाई करने के बाद आप देखें यहाँ पर एक पॉइंट लिखा हुआ है, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से certificate course in community health सम्मिलित बीएससी, बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम and BSc nursing certificate in community health integrated course उत्तीर्ण होना चाहिए। और इसके अंदर आप क्या करेंगे, देखिए आगे देख सकते हैं, इसके अंदर पूरा पढ़ सकते हैं। बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का संभागवार संभागवार संवर्ग संयुक्त मेरिट सूची तैयार की जाएगी। यानी स्पेशल इसमें मैंने जैसे पहले ही बताया आपको कि इसके अंदर कोई एग्जाम नहीं होने वाला है। जो भी आपने बीएससी नर्सिंग, जीएनएम नर्सिंग जो भी आपने किया है, पोस्ट बीएससी नर्सिंग जो भी आपने किया है, उसके अलावा आपके पास अगर कम्युनिटी हेल्थ सर्टिफिकेट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं और उन्हीं का बेसिस बनाकर, उन्हीं को परसेंटेज बनाकर उन्हीं की एक मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और डायरेक्टली इसमें सिलेक्शन लिया जाएगा। I think clearly आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, इसके अंदर आगे बढ़ते हैं और एक बात और बताना चाहूँगा, इसके अंदर जो भी फॉर्म फॉर्म आप अप्लाई करेंगे वो ऑनलाइन मोड से करेंगे, ऑफलाइन मोड से कोई फॉर्म आपका नहीं लिया जाएगा। आप कुरियर कर सकते हैं, कुछ कुछ भी करें, लेकिन वो फॉर्म आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो सारा जो फॉर्म अप्लाई होगा वो ऑनलाइन मोड से होगा और कोई मोड इसके अंदर शामिल नहीं किया गया है, तो ऑनलाइन ही आपको फॉर्म अप्लाई करना होगा। लास्ट डेट मैंने आपको बता दी, स्टार्टिंग डेट आठ से है, यानी पाँच नवंबर से है, और लास्ट डेट मैंने आपको बता दी पच्चीस नवंबर तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा इसके अंदर जो जानकारी है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पर फीस दिया हुआ है कि कितना फीस आपको देना पड़ेगा। तो फीस यहाँ पर दिया हुआ है सौ रुपये, दो सौ रुपये और तीन सौ रुपये, ठीक है। यानी यहाँ पर विकलांग और महिला के लिए सौ रुपये फीस है, आपका फॉर्म की फीस है। उसके अलावा पिछड़ा वर्ग है पुरुष के लिए दो सौ रुपये और अनारक्षित वर्ग है पुरुष के लिए तीन सौ रुपये। ये इस तरीके से फीस है, यानी ज़्यादा फीस की फीस भी नहीं है इस फॉर्म के रिगार्डेड। तो ज़रूर फॉर्म भरे, अगर आप इस वैकेंसी के रिगार्डेड एलिजिबल हैं तो ज़रूर फॉर्म भरे। वेबसाइट आपको दे रखी है W W W dot C G health dot N I C dot in. अगर आपसे ये ओपन नहीं होता है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो डायरेक्टली आपको फॉर्म ओपन हो जाएगा और आप फॉर्म फिलअप कर सकेंगे। चलिए, I think यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा, वैकेंसी के रिगार्डेड सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। बाकी जो भी जानकारी है मैं पीडीएफ आपको telegram चैनल पर अवेलेबल करवा दूंगा, वहाँ से आप सारी जानकारी ले और उसको पीडीएफ को देखें अच्छी तरीके से, और अगर आप एलिजिबल हैं तो फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। तो I think clearly आपको समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को यहीं पर मैं फिनिश करूंगा, सारी जानकारी आपको समझ आ गई, और वीडियो को अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें, और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस करें ताकि आने वाली हर जानकारी, हर वैकेंसी की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो thank you very much for joining this video.